हे गाईज तो कैसे हो सब लोग definitely exhausted होगे because तुम लोगों ने FIFA 23 को install किया and you see this screen and इस पर तुम लोग काफी time तक stuck रहे हो and अभी तक अब तुम लोगों की game launch नहीं हो रही तो definitely exhausted होना तो बनता है and इसी को fix करने के चकर में तुम लोगों ने YouTube को ली search किया FIFA 23 का fix and तुम लोगों को मिल गई मेरी वीडियो and definitely मेरी मिली होगी इसलिए यहां पर तो FIFA 23 का fix इस एक या दो मिनिट की वीडियो जितनी भी इसकी length बनती है उसके अंदर मैं तुमारा fix कर दूँगा तो simply तुम लोगों ने क्या करना है FIFA 23 को on करना है जहां पर भी है तुमारे desktop पर है या start menu से launch करते हो वहाँ से FIFA 23 को simply on कर लो and after that तुम लोगों ने क्या करना है FIFA 23 को जब ये stuck screen आ जाएगी उससे minimize कर देना है close नहीं करना Windows का button प्रेस करके इसे minimize कर दो या उसके लावा task manager ओपन कर लो control shift escape प्रेस करके ये बिलकुल तुमारे पर है किसी भी तरह FIFA 23 को minimize कर दो and after that YouTube चलानी है कोई movie देखनी है कुछ भी करना है वो तुमारे उपर dependent है कुछ भी और open कर लो and 10 से 15 minute तक करते रहो and after that जस्ट तुबारा FIFA 23 को जो minimize वी थी उसे open करोगे तुमारे FIFA 23 रन करने लग जाएगी ये FIFA 23 के अंदर बस problem आ रहा है कि ये first boot पे first attempt जब तुमें first time ये से launch करते हो तो उस time ये 10 से 15 minute लेती है start होने में literally मेरे बस SSD है SSD भी M2 है और solar GV RAM मतलब काफी अच्छा PC है फिर भी मेरे इसने 10 minute लिये है start होने में तो हो सकता है तुमारे भी इतना ले जितना भी higher NPCO matter नहीं करता ओके हो सकता है low end में ये ज्यादा लेती हो but anyways hopefully तुम लोगों का ये error fix हो गया होगा अगर error fix हो गया है तो वीडियो को like करो and channel को subscribe करो thanks for watching take care and bye bye oh एक में चीज़ हो रहेगी anyways अभी discuss कर लेते हैं तो अगर तुम लोगों का error fix नहीं हुआ तो comment section में मझे comment करके बताओ कि तुमारा error fix नहीं हुआ ताकि इस पर मैं एक separate video बना दू और तुमारा error fix हो जाए ताकि तुम game को easily enjoy कर पो अगर fix हो गया है तो game को enjoy करो and comment section में thank you लेक देना appreciation होती है और वीडियो बनाने में अगली बार फिर motivation मिलती है और मैं new वीडियो फिर बनाता हूँ and also इसके लावा अगर कोई और error आ रहा है तो उसका भी बता दो ताकि उस पर भी में separate video बना दू आई तिंक बहुत गर्षप होगी तुम ये celebration देखो and इसी के साथ वीडियो को भी एंड करते है thanks for watching take care and bye bye